तो चलिए आज हम रिवाइज करने वाले है एक टॉपिक डाइज रेसिदेंशल स्टेटस एड़ी यर निकाला जाता है एवरी यर देखना पड़ता है कि किसी भी परसन का रेसिदेंशल स्टेटस क्या है क्योंकि अगर कोई परसन रेसिदेंट बन जाता है तो अपने को पता करना पड़ेगा कोई परसन रेसिदेंशल स्टेटस कैसे देखने के लिए बेटा दो बेसिक कंडिशन है और ये दो बेसिक कंडिशन जो है न ये दो बेसिक कंडिशन मेंसे अगर आपने एक भी बेसिक कंडिशन सेटिसफाइड कर ली तो आप बन गए रेसिदेंट दो बेसिक कंडिशन है वन और टू और ये दो बेसिक कंडिशन मेंसे आपने अगर एक भी बेसिक कंडिशन सेट अब एक चीज समझना यहां previous year का मतलब current previous year से है current previous year मिस आपके exam के लिए 23-24 is your previous year तो पहली basic condition बोलती है stay in India for 182 days or more in current previous year मिस previous year 23-24 में आप 182 days या उससे ज़्यादा इंडिया में stay किया है तो पहली basic condition satisfied होगी second basic condition क्या बोलती है stay in India for 60 days or more in previous year मिस current previous year में 60 days or more and 365 days or more in the last for previous year last for previous year मिस current previous year को छोड़ दीजिए उसके पिछले जो 4 previous year है उसमें आपका total 365 days और more का stay रहा है अब यह दो basic condition है इन दोनों की बीच में यहां पे आप देखेंगे और लिखा हुआ है और का मतलब होता है इन दोनों मेंसे अगर एक भी basic condition satisfied हो गई तो आप बन गए resident, otherwise आप बन गए non-resident अब एक बात समझना अगर कोई assessi non-resident बन जाता है कोई individual non-resident बन जाता है तो बेटा बोलने का till लेने गया आगे आपको कुछ चेक करने की ज़रुवत नहीं है मिस एक भी condition satisfied नहीं की that person is a non-resident, non-resident बन गया तो till लेने गया क्या बोला है, till लेने गया अपने लोग class में क्या बोलते थे, goes to buy oil तो non-resident बन गया तो goes to buy oil लेकिन अगर कोई person है वो resident बन गया मिस इन दोनों में से at least one basic condition satisfied कर दी resident बन गया तो आपको चेक करना पड़ेगा कि वो person resident and ordinarily resident है या फिर resident but not ordinarily resident है वो individual resident and ordinarily resident है या resident but not ordinarily resident है तो उसके लिए दो एडिशनल कंडिशन है तो एडिशनल कंडिशन और पहली एडिशनल कंडिशन है resident for two previous year और more in the last 10 previous year and stay in India for 730 days और more in last 7 previous year तो तो एडिशनल कंडिशन है और एक बात समझना अगर यह दोनों additional conditions satisfied कर ली along with at least one basic condition तो वो बंदा बन जाएगा resident and ordinarily resident otherwise वो person बनेगा resident but not ordinarily resident तो दो एडिशनल कंडिशनल कंडिशन कंडिशन है पहली एडिशनल condition resident for the two previous year और more in the last 10 previous year and stay in इंडिया for 730 days और more in the last 7 previous year तो यह दोनों additional condition के बीच में यहाँ पे end लिखा हुआ है मिस बोथ additional condition वो satisfied करता है at least along with one basic condition then that person will be treated as a resident and ordinarily resident otherwise that person will be treated as resident but not ordinarily resident अब एक और चीज़ समझना एक और चीज़ समझना जब भी आप number of days calculate करते हो ना उसमें धियान रखना जिस दिन कोई भी individual इंडिया में आता है और जिस दिन इंडिया छोड़के जाता है वो दोनो दिन इंडिया में माने जाएंगे जैसे flight land किया वो आज के दिन किया तो आज भी इंडिया में माना जाएगा कल वो person वापस fly करके गया इंडिया से तो कल का दिन भी इंडिया में माना जाएगा तो जिस दिन वो इंडिया में आता है, वो दिन भी इंडिया में माना जाएगा, और जिस दिन वो इंडिया से जाता है, वो दिन भी इंडिया में माना जाएगा, अब एक चीज समझना, तीन ऐसे exceptional cases है, जहां पर आपकी ये first basic condition देखनी की जरूरत नहीं है, there are three exceptional cases, oh मैंने उल second basic condition है, ये second basic condition है, वो देखनी की जरूरत नहीं है, कितने cases में, three cases में, अब आप बोलो कि sir, कौन-कौन से ऐसे three cases है, उस पर ये second basic condition देखनी की जरूरत नहीं है, तो देखिए second basic condition पर मैंने पट्टी लगा दी, तो second basic condition देखना ही नहीं है, there are three cases, वहाँ पर ये second basic condition देखना ही नहीं है, only first basic condition देखिए, first basic condition satisfied हुआ, तो resident, otherwise सीधा non-resident, तर ये कौन-कौन से cases है, जहाँ पर ये second basic condition, 60 days or more in previous year, 365 days or more in last year, वो नहीं देखना, कौन-कौन से cases में, सबसे पहला, अगर कोई Indian citizen है, और वो Indian citizen इस साल में इंडिया छोड़ के बाहर जा रहा है, किसके लिए employment के लिए, तो कोई Indian citizen है, इंडिया चोड़ के जा रहा है, वो इस साल में इंडिया छोड़ के जा रहा है, बाहर, किस लिए जा रहा है, employment के लिए इंडिया के बाहर जा जा रहा है, तो वो तुम्हारे employment की category में आता है, और employment की category में आता है, तो इंडिया के बाहर, अगर Indian citizen है, वो इस साल इंडिया छोड के बाहर जा रहा है, for an employment outside इंडिया, तो आपको second basic condition नहीं देखना। दूसरा अगर कोई Indian citizen है वो crew member है किसी Indian ship का और इस साल इंडिया छोड़के बाहर जा रहा है Indian citizen is a crew member, crew member का मतलब जो ship के उपर जो लोग काम करते हैं उसको crew member बोलते है तो crew member of the Indian ship और वो इंडिया छोड़के इस साल में बाहर जा रहा है तो उसके लिए भी ये second basic condition देखने की ज़रुआत नहीं है पीसरा point अगर कोई Indian citizen है या person of Indian origin है person of Indian origin का मतलब होता है ऐसा person जिसके parents या grand parents में से किसी का जन्म undivided इंडिया में हुआ था अगर कोई person individual ऐसा है जिसके parents में से किसी का या grand parents में से किसी का जन्म undivided इंडिया में हुआ था तो उसको person of Indian origin बोलेंगे इस हिसाब से मैं बता दू पाकिस्तान में जितने लोग रहते है वो सब person of Indian origin है कि उसके parents या grand parents में से किसी का जन्म है वो undivided इंडिया में हुआ था तो देखिए मैंने बोला कोई Indian citizen है या person of Indian origin है जो इंडिया के बाहर business में employment में या profession में engaged है इंडिया के बाहर काम करता है वो इस साल में इंडिया आ रहे है विजिट करने के लिए और उनकी जो total income है excluding foreign source का income मिस इंडिया से जो उनकी income है वो up to 15 lakh है मिस 15 lakh या उससे कम है तो उस particular case में बेटा यह second basic condition देखने की जरूवत नहीं है तो मैं क्या बोल रहा हूँ तीन लोग ऐसे है there are three exceptional cases where this second basic condition आपको देखने की जरूवत नहीं यह second basic condition पर आपको काटा मारना है कौन-कौन से तीन किसे सबसे पहले Indian citizen leave India during the previous year for an employment outside India Indian citizen leave India during the previous year as a crew member of the Indian ship Indian citizen और person of Indian origin comes in India for a visit and उनका जो इंडिया से income है वो इंडिया से income उनका 15 lakh या उससे कम है 15 lakh से ज्यादा नहीं है लेकिन सर एक बात बताईए यहां third condition में आप बोल रहे हैं कि उसका income इंडिया में 15 lakh से ज्यादा नहीं होना चाहिए अगर 15 lakh से ज्यादा हो गया तो if it is more than 15 lakh तो क्या होगा एक बात बताऊं more than 15 lakh हुआ न तो बेटा यह second condition आपको देखनी पड़ेगी यह second condition आपको देखनी पड़ेगी और यहां 60 days की जगे आपका replace हो जाएगा 120 days से 60 days की जगे आपका replace हो जाएगा 120 days से तो second basic condition बन जाएगी stay in India for 120 days or more in previous year and 365 days or more in last for previous year and guys अगर first basic condition satisfied नहीं होती और यह second basic condition satisfied हो जाती है 120 days वाली जब कोई Indian citizen या person of Indian origin जो इंडिया में आ रहे है विजिट के लिए आ रहे है और उनका Indian income 15 lakh से जादा है और यह second basic condition अगर satisfied हो जाती है तो वो बंदा resident बन जाएगा बट सीधा resident बट not orderly resident बनाना है वहाँ पर आपको additional condition वगरा चेक करने की ज़रुवत नहीं है मैंने क्या बोला वापस बोल रहा हूँ कि देखिए अगर कोई Indian citizen या person of Indian origin जो इंडिया के बाहर कोई job करता है बिजनस करता है प्रोफेशन करता है वो इस साल इंडिया में visit के लिए आ रहा है और उसका total income अगर 15 lakh या उससे कम है तो तो उस particular case में second basic condition देखना ही नहीं है बट अगर वो 15 lakh से जादा है तो आपको second basic condition देखना पड़ेगा और 60 days की जगे आपका 120 days हो जाएगा और अगर second basic condition satisfied होता है first basic condition satisfied नहीं हो रहा second 120 days वाला हो गया तो पेटा आपको additional condition देखने की जरुवत नहीं उसको सीधा बना दीजिए resident but not ordinarily resident you got my point or not yes अब एक और चीज समझना एक चीज समझना यहाँ पर exhibitity का clarification है clarification यह है कि अगर कोई भी Indian citizen है और वो Indian citizen किसी crew member का crew member है किसी ship का crew member का मतलब होता है कि जो ship पे काम करते हैं उसको crew member बोलते है और वो ship इंडिया के बाहर जा रही है अगर वो ship इंडिया के बाहर जा रही है बाहर जाने का मतलब originated from India and destination outside इंडिया है means इंडिया के बाहर जा रही है जैसे माल लो Indian Mumbai port से कोई ship है वो Canada जा रही है इंडिया से बाहर जा रही है जिसको ओपन foreign bound ship बोलते है तो अगर कोई Indian citizen है जो crew member है foreign bound ship का तो उसके case में number of days जब आप calculate करते हो ना तो उसके case में एक चीज ध्यान रखना है जिस दिन वो ship को join करता है जिस दिन वो ship को join करता है उस दिन वो एक date enter करता है in the continue discharge certificate means यहाँ पे जो navy वगेरा जो होते है जो ship वगेरा होते है वो ship में क्या होता है कि ship को join करते time एक certificate होता है उसमें आपको एक date enter करनी पड़ती है कि इस दिन आपने ship को join किया और जब वापस वो ship इंडिया आ जाती है तो वो ship को आप sign up करते हो sign up करने का मतलब है उस ship को छोड़ के आते हो एक चीज धिया रखना जिस दिन आपने date enter की थी उस वाले certificate में और जिस दिन आपने sign up किया यह दोनो दिन और उसके बीच में जितने भी दिन है वो सब यह माना जाएगा कि आपका stay outside India है यह माना जाएगा कि यह आपका stay outside India है तो मैंने क्या बोला समझने की कोशिश करना कि अगर कोई Indian citizen है जो के crew member है किसी भी ship का foreign bound ship का और उस particular case में वो क्या करता है कि जो continue discharge certificate है उसमें जो date enter करता है उस ship को join करने की और वापत जब वो ship आती है तो उसको sign up करने की जो date enter करता है वो दोनों दिन और उसके बीच में जितने भी दिन है वो यह माना जाएगा कि यह stay outside India है क्या माना जाएगा stay outside India अब एक चीज समझना एक section हुआ करती है section 6.1a करके और 6.1a is related to the dimmed resident dimmed resident का मतलब क्या होता है क्या होता है क्या जो resident बन नहीं रहा है बड़ उसको अपन resident मान लेंगे अब एक चीज समझना मैंने आपको 6.1 में क्या बताया था कि अगर यह दो basic condition है इसमें से अगर एक भी condition satisfied हो गई अगर कोई Indian citizen है and having total income उसकी जो इंडिया में income हो रही है foreign source की income को छोड़ के जो इंडिया में income होती है वो 15 lakh से जादा है और वो world में किसी और country में tax pay करने के लिए liable नहीं है world में किसी और country में वो tax pay करने के लिए liable नहीं है he is not liable to pay tax in any country outside India due to his domicile or due to his like residency means वो किसी और country में domicile residence की वज़े से tax pay करने के लिए liable नहीं है तो lawmakers बोलते हैं उसको हम इंडिया का resident मान लेंगे but उसको resident but not ordinarily resident मानेंगे वापस से बोल रहा हूँ देखिए अगर कोई Indian citizen है जो normally इंडिया का 6-1 के हिसाब से resident नहीं बनता है लेकिन वो Indian citizen की इंडिया में जो total income है वो total income 15 lakh से ज़ादा है foreign source के income को छोड़ के और बेटा वर्ड में किसी और country में वो person liable to pay tax नहीं है due to his residency और domicile की वज़े से तो उसको इंडिया का resident मानेंगे आपको पता रहेगा क्लास में मैंने आपको example दिया था टेकनिकल गुरुजी का और जो टेकनिकल गुरुजी है गौरव I think राइट तो टेकनिकल गुरुजी है वो दुबई में रहता है बंदा दुबई में रहता है बट वो citizenship उसके पास अभी भी इंडिया की है अब एक बात समझेए वो ऐसे तो non-resident बन गया क्योंकि पूरे साल दुबई में रहा अब वो non-resident बन गया बट वो Indian citizen है एक बात समझना और उसकी मानलो इंडिया से income हो रही है वो 15 lakh से जादा है तो इंडिया से जो income होती है वो अगर 15 lakh से जादा है और वो person कहीं पे भी liable to pay tax नहीं है due to his residency और domicile क्योंकि दुबई में tax लगता नहीं है तो उस particular case में उसको हम इंडिया का deemed resident मान लेंगे बट वो resident बट not ordinary resident माना जाएगा अब एक चीज समझना हुआप का residential status कैसे बता चलेगा तो हुआप का residential status निकालने के लिए आपको देखना पड़ेगा कि वो हुआप का control और management of its affair कहां से चल रहा है miss affair कहां से चल रहा है नहीं affairs का मतलब होता है कि उसका control management उसके जो भी business के जो affairs है वो कहां से control हो रहे है, manage हो रहे है management and control उसके जो affairs है, उसका कहां से हो रहा है अगर holy और partly in India है तो वो resident और holy outside India है तो वो non resident अब एक और चीज़ समझना अगर H.U.E.P. resident बन गया तो आपको देखना पड़ेगा कि वो H.U.E.P. R.N. OR है या फिर R.B. 10. OR है उसके लिए आपको देखना पड़ेगा क्या करता जो उस H.U.E.P. का है वो करता दोनो additional conditions 6-6 की satisfied कर रहा है नहीं अगर करता 6-6 की both additional conditions satisfied करता है तो वो H.U.E.P. बन जाएगा R.N. OR otherwise हो H.U.E.P. बनेगा R.B.N. OR तो मैंने क्या बोला देखो control and management है उसके अफेर के कहां से पार्टली और होली इन इंडिया है तो resident otherwise non-resident और उसका करता बोद the additional condition of the 6-6 satisfied करता है तो वो H.U.E.P. बन जाएगा resident and orderly resident otherwise हो H.U.E.P. resident but not orderly resident अब एक और चीज़ समझना partnership firm A.O.P. B.O.I. local authority and artificial juridical person उनका residential status depend करेगा control and management पे तो उसका control and management of affairs कहां से है अगर वो होली और पार्टली इन इंडिया है तो तो resident otherwise सीधा non-resident अब यहाँ पे वो नहीं देखना कि R.N.O.R. आरबट N.O.R. एक बात बता हूँ यह R.N.O.R. आरबट N.O.R. है न यह सिरफ individual और H.U.E.P. के case में देखा जाता है अदरवाइस वो क्या बन जाएगा non-resident company के case में क्या होता है एक बात बता हूँ जो भी Indian company होती है जो इंडिया में incorporate हुई है वो हमिशा resident होती है always resident BB virtuals, private limited, reliance है, TATA है यह सब क्या है यह इंडिया में registered हुई है Indian company है तो यह सब always resident है लेकिन कोई भी foreign company है ना वो foreign company resident तभी बनेगी अगर उस foreign company का poem इंडिया में है poem का मतलब होता है place of effective management and control place of effective management and control कहां पे है place of effective management and control का मतलब होता है कि उसके decision कहां से लिए जा रहे है जो crucial decision है वो कहां से लिए जा रहे है तो foreign company का crucial decision अगर इंडिया से लिए जा रहे है, तो वो foreign company इंडिया की resident बन जाएगी, otherwise वो foreign company इंडिया की non-resident बन जाएगी करके, ठीक है, चलिए, अब आप बोलोगे यह poem decide कैसे होता है, वो अपन सब CA final में पढ़ने वाले है, उसके बाद में एक section आती है 5, that is scope of total income, एक बात बताऊं, income दो तरह की होती है एक होती है Indian income और एक होती है foreign income, अब आप बोलोगे Indian income किसको बोलते है, तो Indian income का मतलब होता है ऐसी income, जो या तो इंडिया में accrued हुई है, या फिर इंडिया में अक्रूड हुई है, अक्रूड का मतलब जनरेट कहां पे हुई है, जैसे मैं सेलरी इंकम की बात करूँगा, तो जॉब कहां पे कर रहे हो, अगर जॉब इंडिया में कर रहे हो, तो अक्रू इंडिया में हो रहे है, अगर बिजनस और प्रोफेशन इंडिया में है, तो इसका जो accrue हो रा है income वो इंडिया से हो रहा है capital asset अगर inडिया में located है तो capital asset को बेचने से जो profit होगा capital asset अगर inडिया में то उसका income capital gain accrue इंडिया में हो रहा है अगर आपकी other sources की income है जैसे indian company से dividend मिला या indian bank है india में जो bank है उस से interest मिला तो वो accrue कहा हो रहा है इंडिया में हो रहा है, तो that is called accru और generated, या उसका source कहाँ पे, अगर मानलो source इंडिया से है, तो वो इंडियान income है, या फिर मानलो source इंडिया से नहीं है, लेकिन वो received इंडिया में हुई है, मतलब पहली बार वो पैसा मिला कहाँ अगर वो पैसा मिला कहाँ पे है, तो वो received अगर इंडिया में है, तो वो इंडियान income है, एक बात समझना, मैं गया यहाँ से दुबई, institute के लिए lecture लेने के लिए, दुबई में मैं लेक्चर लिया, उसके बाद मैं मुंबई आया, और मुंबई में मुझे पैसा मिला, देखो, यह जो income हुई, वो accru तो दुबई में हुई थी, because I have performed my service in the Dubai, बट मुझे पैसा अगर मुंबई में मिला, तो received in India हुई, और received in India हुई, तो यह Indian income हो जाएगी, तो Indian income किसको बोलते हैं, या तो जो accru और arise in India हुई है, या फिर जो received in India हुई है, इन दोनों में से एक भी चीज़ अगर इंडिया में हुई, तो वो तुमारी Indian income हो जाएगी, और foreign income किसको बोलेंगे, जो इंडिया के बाहर अक्रू हुई है, और बाहर ही रिसीव हुई है, बाहर ही रिसीव हुई है, उसको open foreign income बोलेंगे, अब एक चीज़ समझना, कौन से person के लिए कौन से income taxable होती है, तो एक चीज़ ध्यान रखना, सबसे पहली चीज़, अगर कोई person resident and ordinarily resident होता है, Indian income जो होती है, वो सबके लिए taxable है, जो foreign income होती है, अगर foreign income है, बट वो business control from India है, या foreign profession वू was setup in इंडिया है, देखो, foreign income है miss, foreign में business है, या foreign में profession है, Acclude भी बाहर से हो रही है, Received भी बाहर से हो रही है, बढ़ अगर वो business control इंडिया से है, या वो foreign का कोई profession ऐसा है जो पहले setup इंडिया में हुआ था, वो foreign का profession है, तो उस particular case में ऐसी जो foreign income है न, जो business control इंडिया से हो रहा है, profession was set up in India, बट अभी इंडिया के बाहर है, तो वो income R&OR के लिए taxable होगी, R but NOR के लिए taxable होगी, और NR के लिए taxable नहीं होगी, अब एक और चीज समझना, कोई दूसरी foreign income है न, तो दूसरी foreign income जो है, वो सिरब R&OR के लिए taxable होती है, R but NOR के लिए taxable नहीं होती, और NR के लिए भी taxable नहीं होती, तो मैंने क्या बोला, देखो, Indian income तीनों के लिए taxable हो जाएगी, foreign income बट business control from India, profession was set up in India, वो R&OR के लिए taxable है, R but NOR के लिए taxable है, NR के लिए नहीं है, and guys, other foreign income है, वो R&OR के लिए taxable है, R but NOR, NR के लिए taxable नहीं है, इसको आप ऐसे समझ सकते हो, अब आपको समझ में आएगा, एक चीज़ द्यान रखो, देखो, R&OR ऐसा है, जिसके लिए पूरे world की income taxable है, देखो न, R&OR के लिए पूरे world की income taxable है, Indian income भी taxable और foreign income भी taxable, R but NOR के लिए Indian income taxable है, और foreign की income वो ही वाली taxable है, जो business control from India है, या profession वो set up in India, and NR के लिए देखिए, सिरफ Indian income है, वो ही taxable है, यही तो मैंने start किया था topic तब बताया था, कि R&OR के लिए देखिए, पूरे world की income taxable है, R but NOR के लिए सिरफ Indian income taxable है, और foreign की income, जो business control from India है, वो taxable है, और NR के लिए जो है, वो सिरफ Indian income है, वो ही taxable होती है, you got my point or not, yes, अब एक और चीज़ समझना, यह तो हुआ individual HVF की बात, other SEC के case में क्या होगा, तो other SEC के case में आप resident बनते हो, तो पूरे world की income taxable है, non-resident हो, तो सिरफ India की income है, वो ही आपके लिए taxable होती है, अब एक और चीज़ समझना, income का मतलब होता है, आपका, जो income का मतलब in cash भी हो सकता है, in kind भी हो सकता है, एक और चीज़ समझना, बहुत बार ऐसा होता है, कि India के बाहर आपने income कमा ली, और उसके बाद उस पैसे को आप रेमिट करते हो, इंडिया में, तो इंडिया में रेमिटेंस का मतलब क्या यह received in India है, answer is no, रेमिटेंस इस not called received in India, यह taxable नहीं होगा, जैसे माल लो दुबई में कोई relative है, वो वहाँ पे काम करता है, वहीं पे पैसा उसको earn करता है, वहीं पैसा मिलता है, उसके बाद वो अपनी wife को इंडिया में पैसा बेजता है, तो उस particular case में यह received in India नहीं है, यह रेमिटेंस है, और रेमिटेंस है, वो taxable नहीं होगा, as well as बहुत बार examiner आपको ऐसे देगा, कि पुराना कोई untax profit है, जो पहले का है, दस साल पहले का, वो अब आप इंडिया में लेके आए, तो क्या अभी इंडिया में taxable करना है, answer is no, उस पे tax उस year में लगना चाहिए था, जिस year का वो income था, अब उस year में क्यों नहीं लगा हो और जो employer contribution करता है, RPF में 12% of salary तक तो exempt होता है, but 12% से उपर वाला वो taxable होता है, अब आप बोलोगे, वो तो employee को मिला ही नहीं पैसा, वो तो RPF में गया, तो भी क्या वो employee के हाथ में taxable होगा, answer is yes, वो deemed to be received in India माना जाएगा, और वो employee के हाथ में taxable हो जाएगा, as well as the RPF पे ज जो new pension scheme ATCCD वाला है, उसमें अगर employer contribute करता है, new pension scheme जो ATCCD वाला है, उसमें अगर employer contribution करता है, तो वो contribution वाला पैसा मिला नहीं है employee को, बट तो भी ये माना जाएगा, it is received by employee, and employee के हाथ में taxable हो जाएगा, as well as अगर आपका URPF का पैसा RPF में transfer करते हो, URPF का पुराना balance था, वो अगर RPF में transfer करते हो, तो उस time पे वो taxable होता है, वो employee को receive नहीं हुआ, बट तो भी ये माना जाएगा, कि वो deemed to be received by employee, अब एक और चीज़ समझना, कुछ income ऐसी होती है, जो deemed to be accrued or arise in India मानी जाती है, ऐसा देखने पे लगेगा, ये तो इंडिया में accrued or arise in India मानी जाएगी कौन-कौन सी, सबसे पहला, through or from any business connection in India, अगर मालो non-resident का इंडिया में कोई business connection है, और business connection की वज़े से अगर कोई income होती है, तो वो उसके लिए deemed to be accrued or arise in India माना जाएगी, अब आप बोलोगे ये business connection क्या होता है, मैं बता तो last year तक business connection को intermediate में define किया हुआ था, बट अभी उसको हटा दिया है, अभी आपके syllabus में, new syllabus में business connection का जो definition है, वो हटा दिया है, बट business connection होता क्या था, कि अगर कोई foreigner है, वो क्या करता है, इंडिया में किसी agent को appoint करता है, और agent क्या करता है, उस non-resident के भीहाब पे, इंडिया में अगर कोई order secure करता है, या उसके भीहाब पे कोई contract conclude कर या उसका stock रखता है और उसके कहदे अनुसार, उस stock की delivery करता है इंडिया में, तो वो business connection बन जाता था और non-resident का उस business connection की वज़े से कोई income होता था, तो वो deemed to be accrued or arise in India माना जाता था, बट आपको सिरफ इतना याद रखना है कि non-resident का अगर इंडिया में business connection है, business connection की वज़े से कोई income होता है, तो वो deemed to be accrued or arise in India माना जाएगा, या फिर अगर कोई property इंडिया में है, या फिर इंडिया में कोई asset है, या इंडिया में कोई source है, यां इंडिया में कोई capital asset situated थी, और उसको transfer कर देते है, तो उससे जो income होगा, वो deemed to be accrued or arise in India माना जाएगा, जैसे foreign example, मान और David Warner है, वो foreign का बंदा है, बट इंडिया में उसका एक property, एक house property है, ठीक है, और house property का rent आ रहा है, या उसने घर बेची दिया, capital गेन है, तो इंडिया में उस पर tax लगेगा, लेकिन एक चीज समझता, चार income ऐसी है, जो ये माना जाएगा, कि ये business connection नहीं है इंडिया में, चार purchase करता है, उसको वापस export कर देता है, तो ये माना जाएगा, उस non-resident का इंडिया में business connection नहीं है, example के लिए, मानलो foreign का कोई बंदा है, Sam करके USA का, उसने इंडिया में एक agent appoint किया, वो क्या करता है, यहां से मानलो चावल है, गयों है, वो खरीदता है, और खरीदने के बाद उस मुवी बना के चले जाते है, तो ये नहीं माना जाएगा, कि बिजनस connection इंडिया में बन गया, और मुवी का जितना भी income है, वो इंडिया में अकुरू हुआ, ऐसा माना जाएगा, no, it will not be treated as a income accrued or arise in India, करके में इस business connection नहीं माना जाएगा, अब एक चीज समझना है, उसमें shareholder है, वो shareholder, non-indian citizen, non-resident and non-indian citizen होने चाहिए, अगर ये सब condition satisfied होती है, तो उस particular case में movie shooting का मतलब इंडिया में business connection नहीं बनेगा, तीसरा, अगर कोई भी मानलो foreign का कोई news agency है, वो इंडिया में क्या करता है, और collect करने के बाद उसको foreign में exhibit करता है, तो ये कोई इंडिया में business connection नहीं बनेगा, जैसे मानलो एक Al Jajira करके foreign का news channel या newspaper है, अब Al Jajira के मानलो कुछ agent है, वो इंडिया में रहते हैं, और वो क्या करते हैं, इंडिया से news collect करते हैं, और Al Jajira हम foreign में उसको exhibit कर लेता है, उस news को चलाता है, तो उस particular case में ये business connection नहीं बनेगा, अगर कोई foreign की company, और uncut या unassorted diamond को, तो वो business connection नहीं माना जाएगा, जैसे मानलो South African एक foreign की company है, वो इंडिया में लागती है raw diamond, और raw diamond को क्या करती है, डिस्प्ले करती है, और डिस्प्ले करती है, तो उस particular case में बिटा, ये कोई business connection नहीं बनेगा, अब एक और चीज समझना, इसके बाद, next point ही आत वो तुमारी deemed to be accrued or arise in India माना जाएगा, अब एक और चीज समझना, next point बोलता है कि salary income for the service rendered in India, whether such income before or after service rendered like gratuity, pension, profit in lieu of salary, जैसे foreign example एक बंदा है, उसने service इंडिया में दी थी, job इंडिया में करता था, retirement के बाद वो Thailand में shift हो गया, अब एक बात समझना, वो Thailand में बैटे बैटे pension मिल रही है उसको, तो वो pension deemed to be accrued or arise in India मानी जाएगी, क्योंकि उसने service इंडिया में rendered की थी, एक और चीज समझना, अगर मालो कोई भी Indian citizen है, और उसको अपनी government के लिए service दे रहा है, और government से जो salary मिलती है न, वो हमेशा deemed to be accrued or arise in India मानी जाएगी, जैसे मालो इंडिया के बहुत सारे जो Indian foreign service के officer है, वो बाहर Indian embassies में काम करते हैं, जैसे Canada की embassy में यहां के लोग काम करते हैं, तो उनको पैसा कौन देता है, Indian government देती है, तो Indian government जो उनको salary देगी, वो हमेशा deemed to be accrued or arise in India मानी जाएगी, और वो इंडिया में taxable हो जाएगी, लेकिन उनको जो percusate और दिविडेंट देगी न, भले वो इंडिया के बाहर दे रही है, तो भी वो deemed to be accrued or arise in India माना जाएगा, एक और चीज समझना, अगर मानलो, इंडिया के बाहर आपने जाके किसी को गिफ्ट दे दिया, मतलब गिफ्ट of any money made by resident ने, किसी non-resident को दिया है, या foreign company को दिया है, या किसी आरबट नोर को दिया है, तो वो deemed to be accrued or arise in India माना जाएगा, तो मैंने हुआ क्या, एक बात समझना ही कोशिश करना, मैं इंडिया से पैसा लेके दुबई गया, अब दुबई में मैंने किसी शेक को गिफ्ट कर दिया, दुबई में मैंने किसी शेक को गिफ्ट किया, अब वो शेक क्या बोलता है, कि ये इंकम तो हमरा दुबई में accrued हुआ है, रिसीव भी दुबई में हुआ है, तो इंडिया में taxable नहीं, बला ऐसे है कैसे, तो अगर मान लो कोई resident person है, उसने इंडिया के बाहर जाके, किसी non-resident foreign company को, या किसी आरबट N.O.R. को गिफ्ट दिया पैसा, तो वो भी उस person receiver के लिए deemed to be accrued और arise in India माना जाएगा, और section 56 to 10 के वज़े से वो IFOS में taxable हो जाएगा करके, अब एक और चीज समझना, next point आता है, ये बड़ा interesting है करके, ठीक है, ये next point आता है, and this is the last point, and this is very interesting point, इस पर आप ध्यान देने कोशिश करना, ये क्य नोन रेजिडेंट ने लोन दिया अपनी government को, या तो government को, government का मतलब, अपनी government, central government, state government, कोई भी हो सकती है, government को, और इस government से अगर इस non-resident को interest मिलता है न, तो वो interest deemed to be accrued or arise in India माना जाएगा, मैंने क्या बोला, कि एक non-resident ने अपनी government को लोन दिया, और उस loan पे अगर interest मिलता ह तो इस non-resident को, वो deemed to be accrued or arise in India माना जाएगा, और वो taxable हो जाएगा, दूसरा, अगर इस non-resident ने, मान लोग किसी resident person को लोन दिया, किसी resident person को लोन दिया, और वो resident person ने, अगर इस non-resident को interest दिया, तो वो deemed to be accrued or arise in India माना जाएगा, मिस non-resident ने, किसी resident को लोन दिया, और वो resident न जी समझना, एक और जी समझना, इन्हों ने बोला, यहाँ पर इसका एक exception है, exception यह है, कि इस resident ने वो पैसा लेके इंडिया के बाहर के किसी business में लगाया है, या इंडिया के बाहर किसी source का income कमाने के लिए लगाया है, तो फिर इस non-resident के लिए वो deemed to be accrued or arise in India नहीं माना एक example लेते हैं, जैसे मानलो, एक USA का बंदा है, जिसका नाम है Lobo, एक एहनार है, जिसका नाम है Lobo, और वो USA का है, उसने मानलो, अपनी government को लोन दिया, government से interest मिला, deemed to be accrued or arise in India, अगर Lobo ने किसी resident person को लोन दिया, resident person का नाम है, example के लिए लेते, BB sir, मैं resident person हूँ, मुझे लोन और मैंने उसको interest दिया, तो वो deemed to be accrued or arise in India माना जाएगा, Lobo के लिए और वो taxable होगा, लेकिन अगर मैंने उस पैसे को, BB sir ने उस पैसे को, इंडिया के बाहर के किसी business में use किया है, या इंडिया के बाहर किसी source का income कमाने के लिए use किया है, तो फिर Lobo के लिए वो deemed to be accrued or arise in India नहीं माना जाएगा, जैसे मान लो मैंने क्या किया, मैंने सोचा, कि मैं जाके और मान लो नेपाल में business करूँगा, तो मैंने पैसा Lobo से लिया, जो non-resident है, मैं resident हूं, मैंने लोबो से पैसा लिया, और मैंने उसको नेपाल के business में use कर दिया, तो मैं जो interest pay कर रहा हूं Lobo को वो Lobo के लिए फिर deemed to be accrued or arise in India नहीं माना जाएगा, अब एक और जी समझता है, अगर ये Lobo ने loan दिया, वो किसी non-resident को दिया, मतला एक non-resident, दूसरे non-resident को loan दे रहा है, एंड इस non-resident ने उस पैसे को इंडिया के किसी business या profession में लगा दिया, उस non-resident ने वो पैसा इंडिया क किसी business and profession में लगाया, तो जो भी interest मिलेगा उस non-resident को इसको वो deemed to be accrued or arise in India माना जाएगा, तो जैसे मालो Lobo है, Lobo ने क्या किया, एक कोई hobo करके है, जो Canada का है, अब Lobo ने hobo को loan दिया, मिस USA का बंदा Canada के बंदे को loan दे रहा है, बट वो Canada का जो बंदा है hobo, उसने वो पैसा इंडिया के किसी business या profession में लगा दिया, तो जो भी interest मिलेगा, वो deemed to be accrued or arise in India माना जाएगा, लेकिन एक चीज़ धियान रखना, यहाँ पे जो non-resident है, उसने उस पैसे को कहा लगाया, इंडिया के business या profession में लगाया, तो ही वो interest इस Lobo के लिए deemed to be accrued or arise in India माना जाएगा, you got my point or not, yes, this is related to the interest, एक और जीज़ बता दो, यहाँ सिरफ तभी deemed to be accrued or arise in India माना जाएगा, जब यह होबो जो है Canada का, वो उसको इंडिया के business या profession में लगाता है, मानलो Indian company के share खरीद लेता है, या इंडिया में invest कर लेता है, तो deemed to be accrued or arise in India नहीं माना जाएगा, यह तभी माना जाएगा, जब होबो जो Canada का है, वो पैसा लोबो जो USA का है, उससे लेने के बाद, इंडिया के किसी business या profession में लगाता है, business या profession करता है उसका खुद का पैसे से, तो उस particular case में वो deemed to be accrued or arise in India माना जाएगा, ऐसा ही एक concept आता है, royalty और FTS का, royalty FTS का मतलब होता है, royalty का मत हो, patent, copyright, trademark, franchise, design वगर आप देते हो, तो उससे जो पैसा मिलता है, उसके बदले जो पैसा मिलता है, that is called royalty, as well as fees for technical service का मतलब होता है, कि अगर आप कोई technical service देते है, management service देते है, और उससे related कोई पैसा मिलता है, that is called FTS or fees for technical service, अब एक चीज समझना, यहाँ पर इनोंने क्या बोल माना चाएगा, या फिर मानलो, लोबो ने किसी resident person को, BB sir को कोई ऐसी service दी, जो कि जिसके लिए royalty FTS का पैसा मिला, तो वो भी deemed to be accrued or arise in India माना जाएगा, लेकिन BB sir ने उस service को इंडिया के बाहर के किसी business में, या इंडिया के बाहर के किसी income earn करने में लगाया, तो वो deemed to be accrued or horizon India तभी माना जाएगा, जब ये hobo ने क्या किया, वो वाला service है, वो इंडिया के किसी business या profession में लगाया, या इंडिया में किसी source का income कमाने के लिए लगाया, देखो interest वाले part में ये line नहीं जुड़ी हुई थी, interest वाले में क्या था, कि ये जो hobo है वो क्या करता है, उस पैस कमाने के लिए लगाता है, इंडिया में किसी source का income कमाने के लिए लगाता है, तो वो deemed to be accrued or horizon India माना जाएगा, ठीक है, तो देखो, जो interest है और royalty FTS है, उसमें छोटा सा फरक ये है, कि interest वाले में क्या था, कि ये दूसरा जो non resident hobo है, वो इंडिया के किसी business या profession में वो पैसा लगाता है, सिरब इतना लिखा हुआ था, और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कि इंडिया के किसी business या profession में लगाता है, या इंडिया में किसी source का income कमाने के लिए लगाता है, तो वो deemed to be accrued or horizon India माना जाएगा, तो ये topic को complete करने के लिए, मुझे 35 minutes का time लगा, और ये 35 minutes में अपन ने आरहम से इस topic को revise किया, इसको आपको कम से कम revise कितनी बार करना पड़ेगा वादा है, कम से कम 10 बार revise करेंगे, 10 बार इसको सुनेंगे, जहां पर भी आप चल फिर रहे है, घूम रहे है, खाना खा रहे है, कुछ भी कर रहे है, आप इसको सुनेंगे, आपके क्लियर करना है तो taxation का paper clear करना है क्योंकि बाकी दो paper easily clear हो जाते हैं जो बच्चे अटकते हैं वो taxation में अटकते हैं और taxation में इसलिए अटकते हैं क्योंकि paper बढ़ाव पास्ट है लेकिन ऐसे लोग भी है जिन्होंने 90 प्लस score किया है taxation में इस बार आपने देखा होगा All India Rank 1 जो बहुत बड़ी बात है सोचो उस बंदे की understanding level क्या रही होगी उसका लिखने का तरीका क्या रहा होगा उसके प्रोविजन कितने अच्छे से दिमाग में बैठे होंगे तब जाके उसने 96 मार्क से इंदर taxation paper score किया अगर आप ढंका score करना चाहते हैं exemption तो लानी ही चाहिए exemption ला और मैनत तो करनी पड़ेगी बिना मैनत के इस दुनिया में कुछ भी नहीं मिलता करें ठीक आपको लगता है कि आपके लिए exam के कितना time बचा है बहुत कम time बचा है और इस time में आप जो है 100% पढ़ाई को दे दो बाकी सब चीजों को छोड़ दो आप यह समझे exam तक आपके आ जाते हैं पर उन्होंने घरवालों के कहने पर इतना कर लिया था अपने आप अपने से पूछो आप कितना वनवाज भोग रहे हो आपने जो आपके teacher कहह रहे है नंद्व पसंद मान रहे हो एक बार ट्राय तो करके देखो 4-5 मही ने सब चीजों को छोड़ एकदम दुन obviously आप जो है वो आगे बढ़ोगे और सीए बनोगे because life में यही 4-5 साल है जो आपकी जिन्दगी बना सकते है या बिगाड सकते है because मैं हमेशा बोलता हूँ that you are only maker and breaker of your life so guys give your 100% और अच्छे से पढ़ाई करिए बाकी revision lecture के तुरू हम लोग मिलते रहेंगे thanks a lot